हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी लोग। स्वागत है आपका बायो स्टडीज़ चैनल के ऊपर। मैं हूं आपका बायोलॉजी टीचर सौरव गाडगे। आज का वीडियो बहुत ज़रूरी है क्योंकि आज हम देखेंगे most expected questions for chapter number two, reproduction in lower and higher animals, class twelfth biology का। ये जो सवाल है जो मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ, इसकी गारंटी ज़्यादा है एग्जाम में आने की, क्योंकि हमने रिसर्च किया है प्रॉपर। 2023 का, 2022 का, 2020 का क्वेश्चन पेपर मेरे सामने है, पूरा हमने देखा है कि इसके ऊपर कैसे टॉपिक पूछे गए हैं। अगर आपको मैं बताना चाहूँगा कि यहाँ पे 2022 में जो क्वेश्चन आए थे वो 2023 में नहीं आए। 2023 में अब जो क्वेश्चंस आते हैं वो आते हैं टॉपिक्स से। टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। क्या इंपॉर्टेंट होता है? टॉपिक्स, ठीक है। और आपको पता है हर एक चैप्टर में नियर अबाउट 15 से 16 टॉपिक्स होते हैं। और ये जो टॉपिक्स है अगर आप करके जाओ, मतलब जो 2022 में जो टॉपिक्स पूछे गए हैं वो 2023 में उसके ऊपर सवाल नहीं था। तो इस तरीके से जो 2023 में टॉपिक पे सवाल आए थे वो 2024 में नहीं आएंगे जो एग्जाम आप देने वाले हो, ठीक है। सो जो 2023 में जो टॉपिक पूछे जाएंगे या फिर पूछे गए थे उस टॉपिक पे सवाल नहीं होंगे 2024 में, ठीक है। तो इस तरीके से उसके साथ ही साथ क्या 2022 के क्वेश्चंस फिर इधर रिपीट होंगे, क्या 2020 के क्वेश्चंस रिपीट होंगे इधर 2024 में। तो इस तरीके से एक पॉसिबिलिटी हमने निकाली है। और जो आपका पेपर निकालने वाले टीचर्स होते हैं उन हिसाब से थोड़ा सोच कर कि कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है चैप्टर में से, और जो स्टूडेंट्स को पता होनी चाहिए, जिसके ऊपर अ, सवाल जवाब लिखने होंगे स्टूडेंट्स को, ताकि वो एक अच्छा सवाल होता है। मतलब जैसे कि अगर एनवायरनमेंट है तो एनवायरनमेंट के ऊपर कुछ सवाल डाले जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। कुछ सवाल ह्यूमन, अ, रिप्रोडक्शन के ऊपर डाले जाते हैं, कुछ सवाल आपको जनरल होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमने थोड़ा रिसर्च किया है, तो चलिए देखते हैं। अब देखो एज it is questions हम नहीं दे, दे सकते कि ठीक है भाई चैप्टर सेकंड है आपका, मैं दे भी सकता हूँ, लेकिन मुझे आपको बेवकूफ़ नहीं बनाना है। जैसे कि चैप्टर नंबर टू है तो उसके ऊपर अगर कोई, अ, टॉपिक है, अ, अगर देखेंगे ऊजेनेसिस है तो एक्सप्लेन ऊजेनेसिस, ये दो मार्क का सवाल आएगा, ये मैं नहीं बता सकता। एज it is वैसे आने की संभावना बहुत कम होती है, बहुत कम, नियर अबाउट वो जीरो परसेंट है संभावना, ठीक है। आ भी सकता है, नहीं भी आ सकता, उसके ऊपर कोई एमसीक्यू भी आ सकता है, उसके ऊपर दो मार्क आ सकता है, तीन मार्क आ सकता है, लेकिन मैं बोलूँगा दो ही मार्क का आएगा तो वो कैसे आएगा, बिल्कुल नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने क्वेश्चंस नहीं दिए आपको, मैंने दिए हैं टॉपिक्स। बिल्कुल अगर ये टॉपिक्स करके जाओगे ना तो हंड्रेड परसेंट उसके ऊपर सवाल होंगे, ये मैं बता सकता हूँ। और यहाँ पे आप देखोगे तो पंद्रह सोलह टॉपिक है, तो पंद्रह सोलह टॉपिक नहीं करने हैं, सिर्फ पाँच टॉपिक्स करने हैं। कौन से सर? तो देखो टॉपिक आपके सामने, ठीक है। एक टॉपिक हमने एक्स्ट्रा लिया है, छः टॉपिक है आपके चैप्टर नंबर टू से। मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन इसी टॉपिक से बनने वाले हैं, इसी टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। कैसे पूछे जाएंगे वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, इसलिए लास्ट तक वीडियो को देखना। अब देखो ये जो ऊजेनेसिस है जिसके अंदर फीमेल गैमेट कैसे बनता है, उस प्रोसेस को बोला जाता है ऊजेनेसिस, ठीक है। जैसे कि एक स्पर्मेटोजेनेसिस होता है, एक ऊजेनेसिस होता है।
अब ये जो ऊजेनेसिस है ये तीन स्टेप इसके अंदर होती है, तो ये आपको सवाल दो मार्क के लिए या फिर तीन मार्क के लिए एग्जाम में पूछा जाता है। या फिर इसकी जो डायग्राम थी, डायग्राम होती है उस डायग्राम पे भी आपको सवाल पूछा जा सकता है, जिसके अंदर आपको पता है कि ओगोनियम से आपका सबसे पहले तो जर्मिनल इपिथेलियम जो होता है ओवरी का, उससे बनता है ओगोनियम, उसके बाद primary oocyte, then secondary oocyte, ठीक है, उसके बाद आपको ओहम मिलता है, पोलार बॉडी मिलती है। तो वो डायग्राम पे भी सवाल आ सकता है या फिर आपको दो मार्क का या फिर तीन मार्क का सवाल आ सकता है। लेकिन ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर से ही इस साल क्वेश्चंस बनेंगे। दूसरा टॉपिक है प्रेगनेंसी का। प्रेगनेंसी जो है वो तीन ट्राइमेस्टर में डिवाइड होती है, आपको पता है <clears throat> जैसे कि first trimester, second trimester, third trimester, उसमें क्या चेंजेस होते हैं वो आपको पूछा जा सकता है। तीन मार्क का सवाल इसके ऊपर आएगा आपको, तीन मार्क का एक तो, ठीक है। या फिर M T P, M T P मतलब क्या होता है, medical termination of pregnancy. Pregnancy को हम कैसे अवॉइड कर सकते हैं, कब तक अवॉइड कर सकते हैं। I hope कि इसके ऊपर एमसीक्यू होगा या फिर एक मार्क का सवाल होगा जनरल, इसके ऊपर <clears throat> दो या तीन मार्क के सवाल नहीं होंगे। उसके बाद है स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म। जो स्पर्म का स्ट्रक्चर है ये डायग्राम का सवाल इसके ऊपर आ सकता है, एक तो डायग्राम या फिर थ्योरी। तो थ्योरी तो इसके ऊपर बनेगी नहीं, डायग्राम का ही सवाल हो सकता है, ठीक है। उसके बाद glands of male reproductive system. Male reproductive system में जो सेमिनल वेसिकल, प्रोस्टेट ग्लैंड है, बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड होती है, उनके बारे में आपको लिखना पड़ेगा। एक तो अगर पूरा अगर ऐसा क्या ऐसा क्वेश्चन आया तो ये आपको तीन मार्क के लिए आएगा या फिर चार मार्क के लिए, तो पूरे आपको ग्लैंड्स एक्सप्लेन करने हैं, उसके साथ सीमन को भी एक्सप्लेन करना है, ओके, उसके अंदर स्पर्म्स होंगे, तो ये ध्यान में रखना चाहिए तरीके से। अब ग्लैंड्स के अंदर मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के पूछे गए तो चारों अगर पूछे गए तो दो, या आपको तीन या फिर चार मार्क के लिए। अगर उसमें से कोई एक पूछा है तो एक मार्क के लिए, दो पूछा है तो दो मार्क के लिए, दो ग्लैंड। जैसे कि write a no, write a note on hormones या फिर write a note on secretion of seminal vesicle of male reproductive system, तो ये दो मार्क का या फिर एक मार्क का सवाल आ सकता है, ठीक है। उसके बाद प्लेसेंटा के ऊपर आपको सवाल बनेगा, प्लेसेंटा एक्सप्लेन प्लेसेंटा, या फिर बोलेंगे कि मदर और जो फीटस होता है उसके बीच में जो कनेक्शन होता है उसके बारे में एक्सप्लेन करिए। तो क्वेश्चन घुमा फिरा के आ सकते हैं, लेकिन टॉपिक्स यही होंगे, ये टॉपिक ध्यान में रखना है। मेजोरिटी क्वेश्चंस इसी टॉपिक से बनने वाले हैं इस साल 2024 के एग्जाम में। उसके बाद है बर्थ कंट्रोल। बर्थ कंट्रोल में दो मेथड होती है, एक होती है टेम्पररी मेथड और दूसरी होती है परमानेंट मेथड। तो टेम्पररी परमानेंट मेथड ये भी आपको अच्छे से कर लेना है। टेम्पररी मेथड में ये टेम्पररी मेथड आपको तीन मार्क के लिए पूछा जाएगा, बड़ा है वो। परमानेंट भी आपको दो मार्क के लिए, इसमें वैसेक्टोमी और ट्यूबेक्टोमी होता है। तो ये जो वैसेक्टोमी और ट्यूबेक्टोमी है <clears throat> इसकी डायग्राम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, डायग्राम वो भी आप करके जा सकते हो, ठीक है। यस सर, तो इस तरीके से ये टॉपिक मैंने आपको बोला है, इस टॉपिक को हंड्रेड परसेंट क्लियर करना है, ठीक है। कोई भी इसके अंदर आपको कुछ चीज़ नहीं छोड़नी है। जैसे कि ऊजेनेसिस है, ऊजेनेसिस की थ्योरी भी कर लो, डायग्राम भी कर लो। तो इस तरीके से जो मैंने ये छः टॉपिक बताए हैं, इसकी थ्योरी, इसके एमसीक्यू, इसके डायग्राम, हर एक चीज़ अगर आप अच्छे से करके जाते हो तो डेफिनेटली इसके अंदर से ही आपको सवाल पूछे जाएंगे बोर्ड एग्जाम 2024 के एग्जाम में। ये मोस्ट एक्सपेक्टेड है, ठीक है, ये मोस्ट आईएमपी है, तो इसको पहले करो, बाद में आपके पास समय बचता है तो बाकी के चैप्टर आप कर सकते हो, ठीक है। या फिर अगर आपने चैप्टर अच्छे से पढ़े हैं तो फिर इन टॉपिक्स पे थोड़ा ज़्यादा फोकस करके आपको जाना है बोर्ड एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, और अगर आपको मैक्सिमम बाकी के चैप्टर्स के भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन चाहिए तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay motivate, thank you so much.